एक गाउं में रामलाल नाम का एक किसान अपनी पत्नी और चार लड़कों के साथ रहता था। रामलाल खेतों में मेहनत करके अपने परिवार का पेट पालता था। लेकिन उसके चारों लड़के आलसी थे, जो गाउं में वेसे ही इधर उधर घूमते रहते थे। एक दिन रामलाल ने अपने पत्नी से कहा कि अभी तो में खेतों में काम कर रहा हूँ, लेकिन मेरे बाद इन लड़कों का क्या होगा, इन्होंने तो कभी मेहनत ही नहीं करी, ये तो कभी खेत में भी नहीं गए। रामलाल की पत्नी ने कहा धीरे धीरे ये भी काम करने लगेंगे समय बीत्ता गया और रामलाल के लड़के कोई काम नहीं करते एक बार रामलाल बहुत बिमार पड़ गया वो काफी दिनों तक बिमार ही रहा उसने अपने पत्नी को कहा कि वो चारों लड़के को बुला कर रामलाल ने कहा लगता है कि अप में ज्यादा दिनों तक जिन्दा नहीं रहूंगा रामलाल को चिंता थी कि उसके जाने के बाद उसके बेटों का क्या होगा इसलिए उसने कहा बेटे मैंने अपने जीबन में जूबी कमाया है वो खजाना अपने खेतों के नीचे दबा रखा है मेरे बाद तुम उसमें से खजाना निकाल कर आपस में बाट लेना ये बाद सुनकर चारो लड़के खुश हो गए कुछ समय बाद रामलाल के मिर्तु हो गई रामलाल के मिर्तु के कुछ दिनों बाद उसके लड़के खेत में दबा खजाना निकलने गए उन्होंने सुभ़ से लेकर साम तक सारा खेत खोद दिया लेकिन उनको कोई भी खजाना नजर नहीं आया लड़के घर आकर अपने मा से बोले पिताजी ने हमसे जुड बोला था उस खेत में हमें कोई खजाना नहीं मिला उसकी माने बताया तुम्हारे पिताजी ने जीवन में यही घर और खेत ही कमाया है लेकिन अब तुमने खेत खोद ही दिया है तो उसमें बीज भी बो दो इसके बाद लड़के ने बीज बोए और मा के कहने अनुसार उसमें पानी देते गए कुछ समय बाद फसल पक कर तैयार हो गई जिसको बेज कर लड़कों को अच्छा मुनाफ़ हुआ जिसे लेकर वो अपनी मा के पास पहुँचे मा ने कहा तुमारे मेनत ही असली खजाना है यही तुमारे पिता जी तुमको समझाना चाते थे इस कहानी से हमें क्या सीख सीखने को मिलती है हमें आलस से को त्याग कर मेहनत करना चाहिए मेहनत ही इंसान की असली दोलत है